नव लेट उस स्टार्ट इक्सर्साइज 2.5 पिस्टर नमबर 3 फैक्टराइज द फालोइंग योजिन एप्रोपियेट आइडेंटीज हमको जो सुटेबल आइडेंटी हो उसी को लगा कर इसको फैक्टराइज करना है तो 4y स्क्वाइर माइनिस 4y प्लस 1 इसमें हम पाहले देखें कि काउंच सी आइडेंटी यूज हो सकती है तो इसको हम लिख सकते हैं 2y का स्क्वाइर माइनिस 2 इन्टू 2y इन्टू बी सेकेंड टेर्म 1 का स्क्वाइर 1 ही होगा इन्टू 1 प्लस 1 स्क्वाइर अब हम इसको देखें कि इसके इक्वाल है या नहीं है तो 2y का होल स्क्वाइर is equal to 4y स्क्वाइर माइनिस 2 इन्टू 2 is equal to 4y प्लस 1 का स्क्वाइर 1 इसका मतलब है a स्क्वाइर माइनिस 2ab प्लस b स्क्वाइर के फार में है तो a स्क्वाइर प्लस 2ab प्लस b स्क्वाइर is equal to होता है a माइनिस b का होल स्क्वाइर यह आइडेंटी सेकेंड है तो आइडेंटी सेकेंड में इसको कनवर्ट कर देंगे इसके लिए हम 2y square minus 2 into 2y into 1 plus 1 square is equal to 2y minus 1 का whole square first term का square minus 2 into first term into second term plus second term का square is equal to first term minus second term का whole square यह identity second है इसी प्रकार हम question number third को solve करेंगे पहले हम इसको देखें कि काउं से identity लग रही है उस identity के हिस्त एक आडिंग हम question को solve कर देंगे